सावन के तीसरे सोमवार को तड़के महाकाल में बाबा की भस्मारती की गई। सोमवार के साथ सोमवती हरियाली अमावस्या होने से आज विशेष संयोग बना है। सबसे पहले पुजारियों द्वारा बाबा का पंचामृत अभिषेक किया गया, फिर सिंदूर श्रृंगार किया गया और फिर भस्मारती की गई। सावन माह में हर बार की तरह आज सावन के तीसरे सोमवार को भी सुबह ढाई बजे महाकालेश्वर मंदिर के गर्भगृह के पट खोले गए, जिसके बाद महाकाल को जल चढ़ाया गया। पंडित पुजारियों ने दूध, दही, पंचामृत पदार्थ, फलों के रस से महाकाल का अभिषेक किया और विधि विधान के से महाकालेश्वर की भस्मारती की, जिसके बाद महाकालेश्वर का आकर्षक श्रृंगार किया गया। पंडित पुजारियों ने बाबा की आरती की और फिर प्री बुकिंग के आधार पर श्रद्धालुओं के दर्शन करने का सिलसिला शुरू हो गया। कोरोना को दृष्टिगत रखते हुए श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए मंदिर प्रशासन ने अन्य राज्य के और मध्य प्रदेश के बाहर के श्रद्धालुओं के दर्शन पर रोक लगा दी है, जिसके कारण सिर्फ एमपी के श्रद्धालु ही बाबा के दर्शन कर पाएंगे।
भगवान महाकाल के दरबार में प्रातःकाल भस्म आरती के अंदर भगवान महाकाल की विशेष पूजन अर्चन की गई है, क्योंकि सोमवार के साथ साथ में हरियाली अमावस्या महापर्व भी है। बरसों के बाद में ये सहयोग बना है कि सोमवार के दिन अमावस्या महापर्व श्रावण मास में आया है, इसलिए भगवान महादेव की विशेष पूजन, पंचामृत पूजन, भगवान के विशेष भांग और चंदन का श्रृंगार, भगवान से राष्ट्र की सुख समृद्धि की कामना की गई है। आज के दिन भगवान शिव को जल चढ़ाने से, बिलपत्र चढ़ाने से एवं स्नान करने से, तीर्थों में स्नान करने से ही समस्त प्रकार के पाप क्षय हो जाते हैं। इसलिए आज का दिन शिव भक्तों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है।